नमस्कार, सुलगता सवाल में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ सबा शाहिद शेख। झारखंड के सीएम Hemant Soren की लंका लग गई है, क्योंकि ED ने उनके चहेते को रडार पर लेकर ऐसी थर्ड डिग्री दी कि डीसी ने कांग्रेस की सरकार में चल रहे सारे काले धंधों का राज उगल दिया। एक हजार करोड़ के अवैध खनन घोटाले पर ऐसा खुलासा किया कि मोदी सरकार भी हैरान हो गई। चौंकाने वाली बात तो ये है कि पहले तो ED के सामने जनाब की याददाश्त चली गई, घोटाले के बारे में मुंह खोलने से बचने लगे, कहने लगे कि उन्हें कुछ याद नहीं आ रहा। लेकिन जैसे ही ED ने हंटर चलाया, सारा राज अपने आप बाहर आ गया। और तो और राज्य के मुख्यमंत्री Hemant Soren पर चौंकाने वाला खुलासा भी हो गया। झारखंड में चल रहे Hemant Soren सरकार के गोरख धंधे पर तमाम सवाल सुलग रहे हैं।
एक हजार करोड़ के घोटाले पर डीसी ने क्या खुलासा किया? खनन घोटाले में हेमंत के कितने नेता शामिल? क्या ऊपर तक हुआ घोटाले की रकम का बंदरबांट? क्या Hemant Soren भी घोटाले में होंगे गिरफ्तार?
इन सवालों ने राज्य का सियासी पारा हाई कर दिया है और जांच की आंच सीएम हेमंत से लेकर राज्य के तमाम बड़े-बड़े नेताओं तक पहुंचा दी है। लेकिन मामले के ट्विस्ट पर बात करें उससे पहले घोटाले में ED की कार्रवाई में क्या-क्या हुआ ये बताते हैं। दरअसल sahibganj में एक हजार करोड़ के अवैध खनन मामले में ED ने वहां के डीसी ramniwas yadav से लंबी पूछताछ की। ED को देखते ही ramniwas yadav बुरी तरह घबरा गए। अवैध खनन से जुड़े ज्यादातर सवालों के जवाब में ramniwas yadav ने याद नहीं आने की बात कही, लेकिन हंटर चलते ही मुंह खोलने लग गए। कई जवाब ऐसे दिए कि जांच की दशा और दिशा ही बदल गई। ED की इस कार्रवाई से Hemant Soren की नींद भी उड़ गई, जिसके बाद ED ने सभी सवालों के जवाब के साथ उन्हें 6 फरवरी को दोबारा एजेंसी के सामने पेश होने का समन दिया। इसके साथ ही रामनिवास को कई सवालों की लिस्ट भी ED ने सौंपी है, जिसकी पूरी जानकारी उन्हें 6 फरवरी को देनी होगी। दरअसल ED ने पूछताछ की शुरुआत अवैध खनन के सवालों से की। अवैध खनन को लेकर बतौर डीसी ramniwas yadav ने क्या कार्रवाई की, इसकी जानकारी ED ने ली। वहीं मुख्यमंत्री के प्रेस सलाहकार अभिषेक प्रसाद की कंपनी मेसर शिव शक्ति इंटरप्राइजेस को पाकुड़िया में चार दशमलव सात दो एकड़ खनन लीज देने में उनकी भूमिका पर सवाल पूछा। ED ने पूछा कि नियम विरोध तरीके से अभिषेक प्रसाद की कंपनी को कैसे लीज दी गई। वहीं इस केस में पंकज मिश्रा और उसके करीबियों के जरिए भी अवैध तरीके से खनन किया जाता था। ऐसे में उनके खिलाफ क्या कार्रवाई की गई? जवाब में डीसी ramniwas yadav ने कहा कि अभिषेक प्रसाद की कंपनी को लीज दी गई है या वहां खनन हुआ, इस मामले में कागजात देखकर ही कुछ कह पाएंगे। उनसे इस बारे में कुछ याद नहीं आ रहा। ED ने ramniwas yadav से उनकी पूरी संपत्ति का ब्यूरो मांगा, उनके बैंक खातों का ब्यूरो मांगा है, जिससे घोटाले के पैसों का असली खेल बाहर आने वाला है। तो अब इस चौंकाने वाले घोटाले में ED की रडार पर झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren के साथ-साथ राज्य के बड़े-बड़े नेता आ गए हैं और सरकारी खजाने को लूटने के तरीके का जो खुलासा हुआ उससे मोदी सरकार के भी होश उड़ गए। आगे चकराने वाले ट्विस्ट पर बात करें उससे पहले ये पूरा मामला क्या है वो बताते हैं। झारखंड को बर्बाद करने वाला एक हजार करोड़ का खनन घोटाला है। चौंकिए नहीं, क्योंकि हेमंत सरकार की दरियादिली से झारखंड के खजाने में लूट मचाई गई। सीएम साहब ने सत्ता की आड़ में खुद भी मजे लिए और औरों को भी मजे दिलाए, लेकिन जांच एजेंसी की तलवार से नहीं बच पाए। ED ने जब डीसी रामनिवास को इस घोटाले में रडार पर लिया तो पूरे खेल पर चौंकाने वाले खुलासे हुए। बता दें कि उपायुक्त ramniwas yadav भारतीय प्रशासनिक सेवा के दूसरे अफसर हैं। इस मामले में सीनियर आईएएस pooja singhal से पूछताछ के बाद उनके खिलाफ ED ने चार्जशीट दाखिल की थी। ED ने अपनी चार्जशीट में ये बताया कि sahibganj में वर्तमान उपायुक्त ramniwas yadav के कार्यकाल में बड़े पैमाने पर पत्थर का अवैध खनन हुआ है। ramniwas yadav अक्टूबर 2020 से इस पद पर तैनात हैं और खनिजों के प्रबंधन की पूरी जिम्मेदारी डीसी की है। डीसी अवैध खनन के खिलाफ जिला स्तरीय टास्क फोर्स के प्रमुख भी हैं, तो उनके इलाके में उनकी अंडर चीज के अंदर घोटाला हुआ, तो कैसे डीसी रामनिवास को इस घोटाले की भनक नहीं लगी? और अगर घोटाले के बारे में पता भी चला तो कार्रवाई क्यों नहीं की? क्यों पैसों के बंदरबांट की वजह से वो खनन घोटाले का तमाशा देखते रहे? इसी बात को लेकर शक की सुई रामनिवास पर पहुंची है। ED ने इस बात के भी सबूत जुटाए हैं कि खनन घोटाले के किंगपिन पंकज मिश्रा ने न्यायिक हिरासत में रहते हुए भी sahibganj के डीसी ramniwas yadav और एसपी अनुरंजन किस्पोट्टा से लगातार फोन कॉल पर बात की। वो ठेका, पट्टा, टेंडर, ट्रांसफर, पोस्टिंग जैसे काम के लिए अफसरों से बात करता था।
ED ने उन नंबरों के सीडीआर भी निकाले हैं जिनसे वो इन अफसरों को कॉल करता था। सूत्रों के मुताबिक ED ने जो जानकारी जुटाई है उसके मुताबिक पंकज कुल 11 आईएएस आईपीएस से लगातार संपर्क में था। जाहिर है ये तमाम अफसर अब ED की जांच के रडार पर हैं, जिससे Hemant Soren की धड़कनें काफी बढ़ गई है, क्योंकि अब ED ने रामनिवास से घोटाले के सारे राज उगलवा लिए हैं और बचे कुचे राज अगली पेशी में उगलवाए जाएंगे। सबसे बड़ी बात तो ये है कि इस हजार करोड़ के घोटाले में मुख्यमंत्री Hemant Soren भी फंसे हुए हैं। इस मामले में हाल ही में ED ने सोरेन के करीबी माने जाने वाले पंकज मिश्रा और दो अन्य लोगों को गिरफ्तार भी किया था। इसी साल 8 जुलाई को ED ने पंकज मिश्रा और उनके करीबियों से जुड़े 19 ठिकानों पर छापेमारी भी की थी। एजेंसी ने दावा किया था कि मिश्रा के घर से Hemant Soren की बैंक पासबुक और उनकी साइन की हुई चेकबुक मिली थी, जिससे ये बात साफ हो गई कि Hemant Soren के इशारों पर ही 1000 करोड़ का ये घोटाला हुआ है। जिस तरीके ये एक दिन में 3 घंटों पर एक्शन हुआ और Hemant Soren पर गाज गिरी, उससे झारखंड की सरकार हिलती दिखाई दे रही है। लेकिन अब ED के हाथ जो सबूत लगे हैं वे बेहद ही चौंकाने वाले हैं, क्योंकि झारखंड में भी ठीक वैसे ही घोटाले हो रहे हैं जैसे बंगाल में ममता के राज्य में हुए। उनके नेता मंत्री ही खजाना को लूट रहे हैं और ममता अपने घोटालेबाज नेताओं का शाह दे रही है। ऐसे ही Hemant Soren के नेता घोटाला कर रहे हैं और Hemant Soren उनका साथ दे रहे हैं, सरकारी खजाने को लूट रहे हैं। और अब Hemant Soren की लंका लगने वाली है, क्योंकि राज्य में एक नहीं, दो नहीं, बल्कि एक साथ इतने घोटाले सामने आ गए हैं कि मोदी सरकार के भी होश उड़ गए हैं और ED की कार्रवाई ने राज्य में तहलका मचा दिया है। सुलगता सवाल में आज के लिए इतना ही। नए मुद्दे के साथ फिर पेश होंगे और तब तक के लिए देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।